केजरीवाल का एक बहुत ही विचित्र वक्तव्य आया है, सीएए के आने से बाहर के लोग नौकरी लेंगे। बीजेपी ने स्पष्ट रूप से कहा कि न किसी की नौकरी ली जाएगी और न ही किसी की नागरिकता ली जाएगी। लेकिन केजरीवाल आप वोट बैंक के लालच में कहां तक जाएंगे? पाकिस्तान और अफगानिस्तान से आए शरणार्थियों ने सीएए को लेकर कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के खिलाफ शुक्रवार को प्रदर्शन किया। इसको लेकर अरविंद केजरीवाल आपा खोते हुए कहा, इन पाकिस्तानियों की हिम्मत, पहले हमारे देश में गैर कानूनी तरीके से घुसपैठ की, हमारे देश का कानून तोड़ा, इन्हें जेल में होना चाहिए था। इनकी इतनी हिम्मत हो गई कि हमारे देश में प्रदर्शन कर रहे हैं, हुड़दंग कर रहे हैं। भाजपा ने देश में सीएए लागू होने के बाद अरविंद केजरीवाल द्वारा दिए जा रहे बयानों को हिंदू और सिख शरणार्थियों के लिए अपमानजनक बताते हुए चुनाव आयोग से केजरीवाल के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की है। केंद्रीय मंत्री मनसुख मंडाविया, भाजपा के राष्ट्रीय सचिव मनजिंदर सिंह सिरसा और भाजपा नेता ओम पाठक के नेतृत्व में सिख नेताओं के एक प्रतिनिधि मंडल ने शुक्रवार को चुनाव आयोग से हिंदू सिख शरणार्थियों के खिलाफ अपमानजनक बयान देने के लिए केजरीवाल के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की है। केंद्रीय मंत्री मनसुख मंडाविया ने चुनाव आयोग से मुलाकात करने के बाद कहा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने सीएए लागू होने के बाद जिस तरह से पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से आए उन लोगों के बारे में जो बयान दिया है वह बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। भाजपा के राष्ट्रीय सचिव मनजिंदर सिंह सिरसा ने कहा कि अरविंद केजरीवाल के बयानों से सिख और हिंदू शरणार्थियों की भावनाएं आहत हुई है। दिल्ली सीएम उन्हें बलात्कारी बता रहे हैं और उनके शब्दों में सांप्रदायिक घृणा भी झलक रही है। इसलिए उन्होंने चुनाव आयोग से मुलाकात कर अरविंद केजरीवाल के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की है। उन्होंने आयोग से अरविंद केजरीवाल के बयान के तमाम वीडियो और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर अपलोड सभी अपमानजनक पोस्ट को हटाने की मांग की है। वहीं केजरीवाल के अपमानजनक बयानों पर आचार्य प्रज्ञा सागर जी महाराज ने कहा, केजरीवाल को अपने बयान के लिए माफी मांगनी चाहिए। हम जैन समाज के लोग अहिंसक लोग हैं, हम आतंकवादी नहीं हैं। हम देश में सुख समृद्धि चाहते हैं। मोदी जी ने सीएए लाकर हमें सुरक्षा प्रदान की है। एक दिन पहले आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल ने केंद्र के नागरिकता संशोधन कानून पर हमला बोला था। उन्होंने सीएए देश के लिए खतरनाक है, गृह मंत्री अमित शाह के बयान पर तीखी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि बाहरी लोग अगर देश में आ जाते हैं तो उन्हें नौकरी कैसे देंगे। सीएम अरविंद केजरीवाल ने कहा कि सीएए लागू होने से कैसे देश भर में भारी संख्या में पड़ोसी देशों से घुसपैठिए आ जाएंगे। बता दें, केंद्र सरकार द्वारा सीएए के तहत पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के गैर मुस्लिम यानी हिंदू, सिख, ईसाई व अन्य अल्पसंख्यकों को भारतीय नागरिकता देने के फैसले का सीएम अरविंद केजरीवाल लगातार विरोध करते आ रहे हैं। क्या कहना है आपका? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।